नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का आज स्वागत है lal kitab के ज्ञान में। आज हम बात करेंगे केतु के खाना नंबर 3 के हालातों के बारे में कि ketu khana number 3 का हमारे लाइफ में क्या रिजल्ट करता है, इसकी हालात जो होती हैं कब ज़्यादा ख़राब हो जाती हैं और कब ये जो है हमारे को प्रॉब्लम देना शुरू कर देता है। कुछ ग्रहों के असर के कारण ये कुछ ज़्यादा ही प्रॉब्लम देना शुरू कर देता है। तो इससे संबंधित सारी चर्चा हम करेंगे इस पोस्ट में, तो बने रहिए साथ। हो सकता है ये पोस्ट आपके ketu khana number 3 को जानने में बहुत ही ज़्यादा जो है आपकी मदद करे और औरों के जो टेवे में ketu khana number 3 में है उनको भी समझने में आपकी मदद करे। साथ ही साथ इससे संबंधित जो भी उपाय होंगे वो भी आज हम इस पोस्ट में चर्चा करेंगे। तो दोस्तों शुरू करते हैं। देखिए, ketu khana number 3 में जो बात की गई है lal kitab में, वो ये कही गई है कि ऐसा व्यक्ति जो है नेकी को याद रखने वाला होगा और बेवजह ही लोगों के साथ में, चाहे उनको ज़रूरत हो ना हो, उनके लिए हमेशा खड़ा रहता होगा, यानी कि उनकी मदद के लिए हमेशा आगे रहता होगा और उनकी जो चिंताएं हैं वो अपने ऊपर ले लेता है। ऐसा इंसान व्यर्थ की चिंताएं करता है, इसीलिए चिंताएं करता है क्योंकि उसे अपनी टेंशन नहीं है, उसे दूसरों की चिंताएं ज़्यादा होती हैं। घर में जो है इसी वजह से हो सकता है कि जो है घर क्लेश वगैरह होता हो, क्योंकि अगर ये हस्बैंड है तो बाहर की ज़्यादा टेंशन करेगा, घर वालों की कम टेंशन करेगा, तो इस वजह से जो है मैरिड लाइफ में भी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। अब देखिए, केतु जो खाना नंबर 3 में lal kitab में लिखा गया है वो ये लिखा गया है कि ketu khana number 3 का नीच अवस्था होती है इसकी, और ये नीच यहाँ पर माना गया है। अब खाना नंबर 3 पे जो है मंगल की भी हैसियत है और यहाँ पर ये एक तरीके से नेगेटिव पोजीशन में होता है, जिस वजह से जो है ये नीच रिजल्ट देता है। अब नीच रिजल्ट किस तरह के देगा वो समझते हैं। जब केतु खराब होगा, केतु क्या है? आपकी बोलचाल है, आपके पैरों की हरकत है, आपका सुनना सुनाना है। अब जब केतु खराब है तो सबसे पहली निशानी ये होगी, ऐसे इंसानों की जो सोशल एक इमेज होती है वो कहीं ना कहीं डिस्टर्ब होती है। इनके खिलाफ जो है लोग गलत अफवाहें उड़ा के इनको किसी झूठे इल्ज़ामों में फंसा देते हैं। खाना नंबर 3 जो है आपके भाई बंधुओं का भी है। यहाँ पर केतु जो है भाई बंधुओं से, यानी कि आपके जो खून के भाई बंधु हैं उनसे कहीं ना कहीं वैर विरोध का कारण बनता है। अगर ऐसा इंसान ketu khana number 3 का इंसान अपने भाई बंधुओं से लड़ाई झगड़ा करे या फिर उनके खिलाफ कोई मुकदमे वगैरह दायर करे, तो यहाँ पर ketu khana number 3 का जो है मंदा प्रभाव उस जातक की हेल्थ के ऊपर पड़ता है, जो कि स्पेसिफिकली बोन्स यानी कि हड्डियाँ, आपके जॉइंट्स, आपके सर्वाइकल, आपके मूत्र संबंधी रोग, इन सब चीज़ों पे बुरा असर पड़ता है। और साथ ही साथ केतु जो है औलाद भी है, यानी कि औलाद जो कि लड़का, अब उस लड़के पर जो है केतु मंदे का प्रभाव बुरा पड़ेगा, जिस वजह से औलाद निकम्मी हो सकती है, आपके कहे से बाहर जहाज जो है बाहर जा सकती है।
औलाद जो है कहीं जो है वैर विरोध करती है अपने पिता के साथ, अपने माता पिता के साथ, और जो है एक टेंशन क्रिएट करके रखता है ऐसी औलाद। अब खाना नंबर 3 के केतु में ये भी कहा गया है कि अगर खाना नंबर 3 में केतु है और ऐसा व्यक्ति दक्षिण मुखी मकान में रहता है, दक्षिण मुखी मकान में रहेगा तो यहाँ पर औलाद के विघ्न या फिर औलाद निकम्मी हो। औलाद के विघ्न कैसे होंगे? औलाद के विघ्न ऐसे होंगे कि औलाद होने में दिक्कत हो, या तो उस खानदान में जो है लड़कियाँ ज़्यादा हों और लड़के यानी कि वायरस का जो वो सुख ढूंढ रहे हैं वो चीज़ें उनको ना मिले। और औलाद निकम्मी तब होगी जब यहाँ पे केतु मंदा हो जाएगा, दक्षिण दिशा में रहते होंगे, भाई बंधुओं से जो है उनके वैर विरोध चलते होंगे, और तब इस केस में जो है औलाद उनकी निकम्मी होगी। यानी कि वो लड़का जो है, आपने कई केसेस देखे होंगे कि औलाद किस किस तरह की कई बार गलत हरकतों में पड़ जाती है, गलत चीज़ों में इन्वॉल्व हो जाते हैं, जो कि माँ बाप के लिए परेशानियों का कारण बनना शुरू हो जाते हैं। अब केतु खाना नंबर 3 की एक मुख्य पहचान होती है। ये पहचान ये होती है कि ऐसे लोगों के बाजू वगैरह पर कहीं ना कहीं आपको तिल का निशान मिलेगा। अब तिल का निशान मिलेगा क्योंकि केतु जो है तिल भी देता है। राहु और केतु जो है कहीं ना कहीं शरीर पे अपना अंश छोड़ते हैं तिल के रूप में। तो ऐसे इंसान की जो है बाजुओं पर, दोनों बाजुओं में से किसी पर भी आपको, चाहे वो आगे के हिस्से में मिले, चाहे वो कलाई वगैरह इस हिस्से में मिले, आपको जो है वहाँ पे तिल वगैरह या फिर लहसुन, जो कि ब्लैक कलर का एक स्पॉट होता है, बड़ा सा स्पॉट होता है, जो अगर हम उसको कहें तो वो लहसुन के नाम से जाना जाता है, और ये ज़रूर पाया जाता है। ऐसे इंसानों का जो है अगर हम घर की बात करें तो और इसकी जो पहचान होगी केतु खाना नंबर 3 की, देखिए क्योंकि अब इसके साथ साथ मैं एक इन्फॉर्मेशन और दे दूं कि जब हम कुंडली की दुरुस्ती करते हैं तब उसकी निशानियों को हम साथ ही साथ जांचते हैं, यानी कि उससे हम टैली करते हैं कि क्या ये चीज़ें उसके हिसाब से मिलती हैं। केतु खाना नंबर 3 का अगर जातक जो है दक्षिण मुखी में रहेगा तब वो परेशान रहेगा, औलाद संबंधी दिक्कतें, उसकी हेल्थ की दिक्कतें, यानी कि खुद के लिए भी और औलाद के लिए भी, सबके लिए दिक्कतें होंगी, भाई बंधुओं से प्रॉब्लम होगी। और इसके साथ साथ केतु खाना नंबर 3 का जैसे मैंने बताया उसके बाजुओं पर तिल होगा, और साथ ही साथ केतु जो है खिड़कियां भी दर्शाता है। घर की खिड़कियां या घर के दरवाजे जो हैं 3 होंगे, यानी कि 3 दरवाजे, 3 खिड़कियां, 3 औलादें, 3 औलादें घर में हो सकती हैं। यानी कि चाहे वो आप कंबाइंड फैमिली में रहते हैं या फिर अलग फैमिली में या सिंगल ही हैं, तो घर में आपको 3 लड़के जरूर मिलेंगे। 3 लड़के मिलेंगे, 3 खिड़कियां मिलेंगी, 3 दरवाजे मिलेंगे, ये चीज़ हो गई। इसके साथ साथ जो है 3 मकान भी हो सकते हैं, 3 भाई भी हो सकते हैं, या फिर त्रिकोण का मकान, ट्रायंगल शेप का मकान उसका हो सकता है।
ऐसी कंडीशनें और ऐसी निशानियां जो है अमूमन जो है पाई जाती हैं ketu khana number 3 के लिए। इसे हम कुंडली की दुरुस्ती करने के लिए, टेवे की दुरुस्ती करने के लिए या फिर कंफर्म करने के लिए हम ये कुछ निशानियां ज़रूर पूछते हैं कि हाँ, आपका ये मकान का मुख क्या है, या आपके यहाँ पर तिल का निशान है, आपके घर में जो भी चीज़ें रिलेटेड होती हैं ग्रह से, वो हम कुंडली की दुरुस्ती के लिए पूछते हैं। बाकी इसके साथ साथ कई लोगों के कमेंट आते हैं, फीडबैक भी आते हैं, वो ये कहते हैं केपी के थ्रू, केपी Astrology के थ्रू हम कैसे कुंडली की दुरुस्ती करते हैं। देखिए, केपी Astrology के थ्रू भी कुंडली दुरुस्ती होती है, पर अगर हम lal kitab की बात करें तो उस समय में केपी Astrology नहीं थी। उस समय lal kitab जो है टेवे की दुरुस्ती वो हाथों की हथेली, जो हथेली पर रेखाएं होती हैं उनके हिसाब से कुंडली की दुरुस्ती की जाती थी और साथ ही साथ जो है कुछ निशानियां लेके कुंडली की दुरुस्ती की जाती थी। पर अब चीज़ें जो है बदलती जा रही हैं। कुछ लोग जो है एस्ट्रोलॉजर्स वो केपी Astrology के भावचलित चार्ट को देखकर भी आगे प्रेडिक्शंस करते हैं, यानी कि वो ग्रह जो जहाँ पर बैठे हुए हैं उनसे संबंधित रिजल्ट को वो लेके चलते हैं। अब इसको हम कैसे अप्लाई करते हैं केपी कुंडली यानी कि भावचलित कुंडली को जो है एक टेवे की दुरुस्ती करने के लिए। अगर हम सिंपली जो है केपी Astrology की कुंडली को लेके चलेंगे तो हमें सारा का सारा काम जो है हाथ से ही करना पड़ेगा, क्योंकि कोई सॉफ्टवेयर ऐसा मेरी नॉलेज में तो नहीं है कि जो है केपी Astrology के अकॉर्डिंग ही जो है वर्षफल बना दे या केपी Astrology के अकॉर्डिंग ही सारी प्रेडिक्शन दे दे। अगर आपको ये सब करना होता है तो ये जो है एस्ट्रोलॉजर या फिर जो lal kitab के वर्षफल बनाना जानते हैं उनके लिए ये वो लोग ये कर सकते हैं। पर यहाँ पर थोड़ी सी कॉन्ट्राडिक्शन ये हो जाती है कि आप अगर केपी Astrology की कुंडली को लेकर चलेंगे तो आपके जो है रिजल्ट कहीं ना कहीं बदल जाएंगे। केपी Astrology या फिर कुंडली दुरुस्ती जब हम करते हैं केपी Astrology के अकॉर्डिंग, तब भी हमें ये चीज़ें जांचनी ही पड़ती हैं, चाहे वो केपी Astrology की हो चाहे वो नॉर्मल पारंपरिक कुंडली के द्वारा अगर हम कर रहे हैं तब भी होता है। तो ये चीज़ें पता नहीं कैसे चलन में आ गई हैं आजकल। जहाँ देखिए वहाँ पर बहुत से कमेंट आते हैं मुझे केपी Astrology के लेके। केपी Astrology को हम बाद में देखेंगे, बाद में कंसीडर करेंगे। सबसे पहले उसकी इंसान की जो हमारे सामने आया है टेवा लेके, उसकी हम निशानियां लेते हैं। निशानियों के तौर पे हम उन उन ग्रहों को देखते हैं कि वो ग्रह कौन से खाने में बोल रहे हैं, क्या वो कुंडली दुरुस्त है, अगर नहीं है तो हम उसके अकॉर्डिंग जो है थोड़ा बहुत जो है फेरबदल करके देखते हैं कि कहाँ कहाँ ग्रह जाके एक्चुअली बोल रहे हैं। तो I hope ये छोटी सी जानकारी है पर आपको काम आएगी। अगर आपको वर्षफल बनाने की जानकारी देखनी है तो मैंने वीडियो अपलोड कर रखी है, आप देख सकते हैं कि वर्षफल कैसे बनाया जाता है, कौन से ग्रह को किस उम्र में किस खाने में लाया जाता है, उसके अकॉर्डिंग वर्षफल बनता है।
अब इसके साथ साथ एक चीज़ और समझ लीजिए कि ketu khana number जब 3 में होगा तो ऐसा इंसान कई बार ज़्यादा टैं टैं करने वाला होगा, यानी कि टैं टैं बेमतलब में ही बोलने वाला होगा और दूसरों की हाँ में हाँ मिला के कई बार वो खुद ब खुद फंस जाता होगा। तो ऐसी चीज़ें यानी कि किसी की हाँ में हाँ मिला दी और वो चीज़ें जो है गलत कम्युनिकेशन बन गई कि उसने देखो तुम्हारे बारे में ऐसा बोला, या फिर अपने लिए ही खुद ही मुसीबत खड़ी कर लेना, यह जो है करके कि किसी की हाँ में हाँ मिला दी या फिर किसी की हाँ में हाँ मिला के बेमतलब की परेशानी या फिर बेमतलब की जिम्मेवारी अपने सिर पे ले ली। अगर मान लीजिए चंद्रमा भी यहाँ पर केतु के साथ खाना नंबर 3 में हो, या फिर मंगल खाना नंबर 4 में हो, या फिर मंगल भी चंद्रमा या फिर मंगल खाना नंबर 3 या 4 में हो, इन कंडीशन में तब इंसान जो है दौलत से दुखिया रहेगा, इंसान को इनकम संबंधी फाइनेंशियली प्रॉब्लम रहेंगी और जो है इंसान अपनी हेल्थ को लेकर भी काफ़ी ज़्यादा परेशान रहेगा। अब इसके उपायों की बात कर लेते हैं कि उपाय हम क्या क्या कर सकते हैं। सबसे पहले तो उपाय केतु के बारे में यही है कि यहाँ पर जो है कई बार जो है फोड़े फुंसी, यानी कि शरीर पे जो है फोड़े फुंसी जो है बड़े बड़े जो है निशान पड़ जाते हैं फोड़ों के, और ये स्किन की प्रॉब्लम्स, बोन्स की प्रॉब्लम, ये सब देता है। तो ऐसे केस में चलते पानी में जो है चंद्रमा या सूर्य जो है इनकी इकट्ठी चीज़ें, अब जैसे चंद्रमा के चावल हो गए, सूर्य की आप गुड़ ले लीजिए, इन दोनों की इकट्ठी चीज़ें आपको चलते पानी में बहाना जो है काफ़ी ज़्यादा मुबारक सिद्ध होगा। अब इसके साथ साथ सफ़र भी काफ़ी देता है, यानी कि ऐसे सफ़र देता है ketu khana number 3 का जो कि बेमतलब होते हैं और जिनका कोई आगे निष्कर्ष नहीं निकलता है, फ़ायदा नहीं होता है। ऐसे केस में भी जो है आप जो है चंद्रमा और जो है सूर्य संबंधित चीज़ों को जल प्रवाह करते रहें। शरीर पे जितना ज़्यादा सोना पहनेंगे, जितना ज़्यादा आप सोना पहनेंगे, उससे बृहस्पति का जो है एक सपोर्ट मिलेगा। बृहस्पति जब मजबूत होगा तब यहाँ ketu khana number 3 के जो नेगेटिव रिजल्ट होंगे उनसे भी काफ़ी ज़्यादा रिलीफ मिलना शुरू होता है। ketu khana number 3 के एक और यहाँ पे सावधानी बताई जाती है कि ऐसा व्यक्ति दक्षिण मुखी मकान में बिल्कुल ना रहे। अगर दक्षिण मुखी मकान में रहेगा तो ओवरऑल उसकी लाइफ में प्रॉब्लम होगी। संतान, हेल्थ, फाइनेंशियल, इन सब को लेके वो प्रॉब्लम में ही रहेगा, वो जो है दिक्कतों का सामना ही करता रहेगा। शरीर पर जो है फोड़े फुंसे की मैंने आपको बताई, जहाँ पे हम चंद्रमा या सूर्य संबंधी चीज़ों का जो है जल प्रवाह करते रहेंगे। साथ ही साथ केसर जो है माथे पर हम लगाएंगे, बृहस्पति को कायम करेंगे। सोने की बालियां या नंतियां जो होती हैं कानों में हम डाल के रखेंगे, या फिर जो है माथे पे केसर का तिलक लगाएंगे, जुबान पे, कानों पर और नाभि पर, यानी कि बृहस्पति को कायम करेंगे। और 43 दिन 43 डेज आपको ये लगातार करना है। इसके बाद जितना लंबा आप ये कर सकते हैं वो आपके लिए ही बेहतर होगा। गले में पीला धागा पहन सकते हैं, गले में आप सोने की चेन पहन सकते हैं, शरीर पर सोना पहन सकते हैं।
घर का सोना मत बेचिए, घर के सोने की हिफाजत करिए और जितना सोना हो सके उतना सोना अपने शरीर पर धारण करिए। अगर आप सोना नहीं पहन सकते हैं तो गले में पीला धागा पहनिए, हल्दी या केसर का तिलक जरूर लगाया करिए। इससे जो है केतु शुभ होना शुरू होता है। इसके साथ साथ जो है उपाय ये भी कहा गया है कि अपने भाई बंधुओं से बिल्कुल भी ये झगड़ा ना करे, भाई बंधुओं से बना के रखे, क्योंकि अगर भाई बंधुओं से ये बिगाड़ेगा, भाई बंधुओं से बेमतलब में झगड़े में पड़ेगा, तब जो है वो यहाँ पर ketu khana number 3 का काफ़ी ज़्यादा लाइफ में प्रॉब्लम देना शुरू करेगा। देखिए, हर एक की लाइफ में प्रॉब्लम्स या इश्यूज़ आते हैं। अगर हम उन इश्यूज़ को ज़्यादा सीरियसली लेते हैं, अगर हम इग्नोर नहीं करते हैं, देखिए आपके लाइफ में ये प्रॉब्लम्स होंगी भाई बंधुओं संबंधी, अगर आप इग्नोर करते जाएंगे और जितना बचाव करते जाएंगे उतना ही आपकी लाइफ जो है बिना प्रॉब्लम्स के, कम प्रॉब्लम्स के आगे बीतती जाएगी। नहीं तो यही ketu khana number 3 का जहरीला और भी ज़्यादा जहरीला हो सकता है। और इसके अलावा केतु का जो जनरल उपाय यही होता है कि वो इंसान जो है जिसके खाना नंबर 3 का केतु है वो धर्म स्थान में केले भी दान कर सकता है। केला जो है बृहस्पति और केतु का संबंध माना गया है और खाना नंबर 2 यानी कि धर्म स्थान में जाके केतु का जो इफेक्ट होता है वो काफ़ी अच्छा होता है। यहाँ पर केतु के जो है नेगेटिव इफेक्ट कम हो जाते हैं। अगर रीढ़ की हड्डी या पेशाब संबंधी दिक्कतें आ रही हो या फिर बोन्स या जॉइंट्स की पैरों की जो दिक्कतें आ रही हो तो पैरों के अंगूठों में, दोनों अंगूठों में आप रेशम का सफ़ेद धागा पहन सकते हैं या फिर चांदी के छल्ले दोनों अंगूठों में आप पहन सकते हैं। तो यही छोटे छोटे उपाय हैं और सावधानियां हैं जो ketu khana number 3 की जो है नेगेटिव या बुरे प्रभावों से आपकी रक्षा करती है और आपकी जो है परेशानियों में आपके काफ़ी मददगार सिद्ध होते हैं। तो दोस्तों I hope आप लोगों को ये वीडियो पोस्ट पसंद आई होगी। आप लोगों को कैसी लगी फीडबैक में मुझे ज़रूर बताना, लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना। बाकी नेक्स्ट वीडियो पोस्ट में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए, नमस्कार।